इस सवाल में आपको इस सिस्टम दे रखा है आपसे कहा गया है ब्लॉक A की विलास्टी 6 मीटर पर सेकंड है ब्लॉक B की विलास्टी कितनी होगी यह पूची गई है तो सबसे बहले तो हम यह देखते हैं आपे कितनी स्ट्रिंग्स हैं और कितने पूली मुवेवल हैं एक्सेटर एक्सेटर सबसे बहले तो यह रॉड है जिस ट्रिंग नहीं है पर उससे कोई फर्पने बढ़ता है इस कुश्चन में यह रॉड है इसकी लेंध कॉंस्टेंट है और यह पूली कहीं इसे फिक्स नहीं है इसलिए यह पूली मूव कर सकती है रॉड की लेंध कॉंस्टेंट है इसलिए इस पूली की विलास्टी हो गई 6 meter per second same as the velocity of block A अब आपसे पूछा गया है कि इस block B की velocity कितनी है pulley एक ही movable है बाकी दोनों fixed है यह rod हो चुका है अब बात करते हैं और पर string है क्या विल्कुल है एक ही string है string यहां से शुरू हुई ऐसे wind होके वापस आके यहां fix होके तो एक ही string है अब यह pulley क्योंकि उस तरह जारा velocity 6 meter per second से और मैंने को इस B की velocity निकालनी है इसलिए मैं string के कुछ टुकड़े करके देखता हूँ L1, L2 L3, L4 मैं टुकड़े करके सिर्फ इतना अचीफ करने के कोशिश कर रहा हूँ कि इन सबके sum का rate of change 0 है यह इन सबके rate of change का sum भी 0 है अब L1 क्या है इन दोनों points के बीच में separation तो d dt of L1 क्या होगा इन दोनों points का velocity of separation this implies लेकिन यह rest पर है और यह जारा उधर की तरफ इसलिए velocity of separation नहीं है अप्रोच होगा इसलिए हम क्या लिखेंगे minus 6 meter per second minus 6 plus d dt of L2 L2 is a separation between these two points यह point इधर जा रहा 6 meter per second से और यह वाला point rest पर है इसलिए velocity of separation negative हो जाएगा इतना होगा minus 6 meter per second तो इस point की velocity 6 meter per second similarly d dt of L3 क्या होगा यह वाला point rest पर है यह वाला point इधर जा रहा 6 meter per second से तो d dt of L3 भी हो जाएगा minus 6 plus d dt of L4 d dt of L4 क्या होगा इसका rate of change क्या होगा यह जा रहा है नीचे की तरफ 18 meters per second तो इस block b की velocity जाएगी 18 meters per second ढएगा रहा है छोगी 17 जाएगा ही 17